किसान भाइयों नमस्कार, एक बार फिर उपस्थित हूँ बकरी पालन की एक शानदार जानकारी के साथ। और दोस्त अभी मैं पटना जिला से वीडियो बना रहा हूँ। गांव का नाम है अख्तियारपुर, ये विक्रम प्रखंड के समीप पड़ता है, मेन रोड पर ही पड़ता है। और यहाँ पर छः महीना पहले दोस्त बकरी पालन की शुरुआत हुई थी। चलिए मैं आपको फार्म के अंदर लेकर चलता हूँ। ये फार्म का बाहर का एरिया है जो आप अभी भी वीडियो के माध्यम से देख रहे हैं। बारह सौ स्क्वायर फीट में इनका ये फार्म बना हुआ है। ये बाउंड्री है, बाहर का एरिया जहाँ पर ये फीडिंग करवाते हैं। फिट ट्रे भी आप देख पा रहे होंगे, काफ़ी कम खर्च में इन्होंने फिट ट्रे का भी निर्माण किया है। और इधर देख लीजिए मेमने को रखने की जगह है। और ये छोटा सा फार्म है। तो दस मदर गोट यहाँ पर है जो अभी आप देख पा रहे होंगे। कंप्लीट ब्लैक बंगाल बकरी की यहाँ पर तो फार्मिंग हो रही है। तो बकरी पालन की इन्होंने शुरुआत की थी, वो प्रेग्नेंट बकरी से किया था। और दस बकरी को इनको ख़रीदने में पच्चीस से तीस हज़ार खर्च करना पड़ा। और आप बकरी की क्वालिटी आप देख पा रहे होंगे, कंप्लीट ब्लैक बंगाल बकरी है जो आप वीडियो के माध्यम से देख रहे होंगे। और ये गुजरी नस्ल का ब्रीडर है और इसको यहाँ के ऑनर ने, इस फार्म के ऑनर ने सोलह हज़ार में ख़रीदा था। गुजरी नस्ल का है। इसका रिजल्ट अभी दो तीन महीने के बाद आना शुरू हो जाएगा। अच्छी तरीके से ये फार्मिंग अपना चला रहे हैं। और अभी सीज़न है दोस्त भूसे का, तो यहाँ पर देख लीजिए अपना साल भर का स्टॉक अपना कर लिए हैं, ये आप वीडियो के माध्यम से देख पा रहे होंगे। इधर एक रूम में पूरा का पूरा भूसा भरा पड़ा है और बाहर भी थोड़ा सा भूसा है, दलहनी भूसा ही इन्होंने स्टॉक किया है। तो चलिए अब इस फार्म के ऑनर दीपक जी से बात करते हैं और कंप्लीट जानकारी लेने की कोशिश करते हैं कि क्या तरीका इनका बकरी पालन करने का है, क्यों ये बकरी पालन के व्यवसाय में आए हैं, छः महीना हो गया है तो क्या कुछ इन्होंने सीखा है, क्या नुकसान इनको हुआ है, करने लायक इनका बिजनेस था या नहीं था। और यहाँ पर देख लीजिए थोड़ा सा ये इन्होंने नेपियर घास भी लगा रखा है। सर स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका।
नमस्कार सर, आपका भी स्वागत है मेरे गोट फार्म पे।
तो सबसे पहले आप अपना नाम और यहाँ का कंप्लीट पता हमारे भाइयों को बताइए।
सर मेरा नाम दीपक कुमार हुआ और ये जो बकरी फार्म है अख्तियारपुर गांव में है, विक्रम थाना से तीन किलोमीटर की दूरी पे, पट, पटना जिला में।
पटना जिला में।
जी
बकरी पालन की जो शुरुआत हुई थी दीपक जी कब हुई थी?
सर, ये नवंबर दिसंबर से शुरुआत हुई है।
कितने दिन हो गए?
सर हो गए सर अभी अप्रैल सर पाँच पाँच महीने सर।
यानी कि पाँच महीने पहले बकरी पालन की आपने शुरुआत की थी, तो कितने बकरी से कितने जानवर लेकर आए थे आप और कितना खर्च करना पड़ा आपको?
सर हम नवंबर से खरीदना चालू किए थे, एक बार तो नहीं बोल सकते हैं कि पूरा खरीदे, लेकिन जनवरी तक सर हम दस दस माने की बकरी और ये माने कि मार्च में ब्रीडर खरीदे हैं सर।
यानी कि नवंबर से मार्च तक आपकी खरीदारी हुई है, उसमें आपने दस बकरी और एक ब्रीडर खरीदा है।
तक सर। जी सर। जी सर, हाँ सर।
तो बकरी जो खरीदे थे उसमें कितना खर्च आपने किया और ब्रीडर जो अभी हमारे भाई देख रहे होंगे वीडियो के माध्यम से, इसमें आपने कितना खर्च किया?
सर बकरी में सर हमने दस बकरी में सर पच्चीस से तीस तीस हज़ार रुपये ही खर्च किया है और ब्रीडर सर मेरा सोलह हज़ार में लिए हैं सर।
अच्छा अच्छा, यानी कि दस बकरी को खरीदने में पच्चीस से तीस हज़ार खर्च किए और सोलह हज़ार का ये आपका गुजरी नस्ल का ब्रीडर है।
जी सर जी।
तो अभी ये एक्टिव है?
हाँ सर, इस इससे सर ये मेरे छः बकरियाँ माने कि अभी गर्भित है सर, अभी रिजल्ट नहीं सर आया।
गर्भित हुई है, रिजल्ट नहीं आया। चलिए अच्छी बात है। तो फार्म का जो ये जो शेड आपने बनाया है इसमें आपने कितना खर्च किया?
सर ये जो सेट जो अभी आप देख रहे हैं ये इसमें सर ती, तीन हज़ार रुपये खर्च है सर, और बाहर जो जो घेरे हैं बारह उसमें भी सर उसमें दो हज़ार रुपये खर्च है सर।
यानी कि जो जिसमें मैं वीडियो बना रहा हूँ इसमें तीन हज़ार खर्च हुआ है, <laughs> सेकेंड हैंड खरीदे हैं, और बाहर का जो बाड़ा बना है, जो जो बाउंड्री किए हैं उसमें आपने दो हज़ार, यानी कि बीस हज़ार बकरी में, सोलह हज़ार ब्रीडर में और पाँच हज़ार बकरी के शेड में, यही खर्च हुआ है ना।
हाँ सेकंड हैंड कर देते सर। जी सर। जी। ब्रीडर है जी। जी सर। हाँ सर।
तो उस समय भूसा वगैरह भी तो खरीदने की जरूरत पड़ती होगी या पड़ी होगी?
हाँ सर भूसा खरीदे थे सर, तो उसमें भूसा का सीजन था नहीं, तो भूसा मेरा खेसारी के लिए चार सौ रुपये मन दिया था, लेकिन अब अभी सर हम चेत गए हैं तो अभी सर हम सौ रुपये मन ही भूसा खरीदे हैं सर।
अच्छा अच्छा, यानी कि अभी उस समय भूसा आपके पास नहीं था, बकरी लेकर आ गए थे तो भूसा खरीदना पड़ा और ऊंचे दाम में खरीदना पड़ा।
हाँ सर।
उसमें सीज़न था नहीं, लेकिन आपने चेता, आपने देखा कि भाई अगर सीज़न में नहीं खरीदेंगे तो फिर कल के डेट में मेरे, मुझे भी फिर से महंगा खरीदना पड़ सकता था, तो आपने अभी खरीदा है।
नहीं सर।
तो ये अभी जो अभी हमारे भाई देख रहे हैं स्टॉक आपका, तो कितना भूसा आपने स्टॉक किया है?
जी सर। सर अभी मैंने तीस मन भूसा खरीद लिया है सर, और, और अब पाँच मन सर और बाहर रखा हुआ है, अभी ढोआया नहीं है।
अच्छा, तीस मन, यानी कि तीस से पाँच पैंतीस मन भूसा आपने खरीद लिया है। तो ये पर्याप्त है सर एक साल के लिए?
जी सर। सर हमको तो लगता है कुछ घट भी सकता है।
कुछ बढ़ सकता है तो और भी कुछ लेना होगा।
हाँ। हाँ सर।
तो ये जो बकरी पालन यहाँ पर कर रहे हैं सर, तो चराई पर रखते हैं या तो फिर स्टॉल फीड पर रखते हैं या तो फिर सेमी स्टॉल फीड पर रखते हैं?
सर अब अभी तो सर माने कि पूरा फसल नहीं है तो ये एक टाइम सर चराते हैं और एक टाइम सर यहाँ भूसा खिलाते हैं।
तो दीपक जी, बकरी पालन के अलावा आप क्या करते हैं? सिर्फ इसी से आपकी जीविका चल रही है या तो फिर और भी कुछ करते हैं?
नहीं सर इससे तो अभी जीविका नहीं चल रही है सर अभी, लेकिन गांव में ही सर एक प्राइवेट जॉब करते हैं सर यहीं पे, और उसके साथ ही देख रेख भी कर लेते हैं।
अच्छा अच्छा, तो वहाँ प्राइवेट जॉब करने के साथ आप यहाँ पर समय निकाल लेते हैं?
हाँ सर थोड़ा मुश्किल है, लेकिन काम डबल हो जाता है ना, क्योंकि नौ बजे से वहाँ ड्यूटी है सर, नौ से पाँच, तो उससे पहले अपना मॉर्निंग में यहाँ कर लेते हैं सर, और दोपहर में एक घंटा का लंच होता है तो उसमें भी आके देख लेते हैं अपना दाना पानी, और फिर सर शाम में माने कि चार बजे सर छोड़ देते हैं, तो चार साढ़े चार में छुट्टी ले लेते हैं वहाँ से, और छः साढ़े छः तक सर चराते हैं।
अच्छा अच्छा, तो कित, कितने चौबीस घंटा में कितना घंटा आप बकरी पालन को देते हैं?
यहाँ सर मुश्किल सर अभी जो चराई पे है सर तो थोड़ा ज़्यादा समय हो जाता है, दो घंटा उस समय, सुबह एक घंटा, दोपहर में आधा घंटा, साढ़े तीन घंटा सर, चार घंटा।
अभी चराई पर क्यों ले जा रहे हैं, क्या लाभ है इससे?
अभी सर क्या है कि सर जैसे बाजार में फसल कटा हुआ है तो खाली है पूरा, और बहुत सारा अनाज अब मशीन से सर चराई हो, फसल कटता है सर।
क्योंकि हार्वेस्टर से कटाई हो रही होगी तो बहुत सारा अनाज ज़मीन पर गिर गया होगा, तो
हाँ सर पूरा गेहूँ माने सब मसूर से सब गिरा हुआ रहता है, तो अभी चढ़ती है बकरियाँ तो सर ज़्यादा उसको अनाज मिलता है और पैसा हम लोग को बचता है सर ना, जो हम चोकर खरीदते हैं, दारा खरीदते हैं, वो वो सब का सर अभी बचत है, भूसा का ही बचत है अभी।
बिना किसी खर्च के अभी फ़िलहाल बकरी पालन कर रहे हैं
हाँ हाँ अभी खर्च बिल्कुल नहीं, बस सुबह एक मौनी डेढ़ मौनी भूसा देते हैं बस, बस और कुछ नहीं, कुछ नहीं सर।
बस, और कुछ नहीं देना है। तो हरा चारा की व्यवस्था क्या है आपके पास?
हरा सर तो सर अभी सी, सीजन था तो जई मेरा अभी ख़त्म हुआ है सर, तो बगल में नेपियर सर लगाए हैं सर, कल से कटाई मोटा मोटी हल्का हल्का चालू करेंगे।
अच्छा, नेपियर का जई खत्म हो गया, अब नेपियर शुरू होगा।
हाँ सर। जी सर हाँ शुरू होगा।
ये जो बकरी पालन आप कर रहे हैं तो कैसे आपके दिमाग में आया? चूँकि बकरी पालन के अलावा ही बहुत सारे बिजनेस थे, आप तो पढ़े लिखे हैं, तो फिर बकरी पालन के प्रति रुझान कैसे आया?
सर मेरा बचपन से ही था कि मैंने कि हम कुछ मैं जानवर के प्रति चाहे खेती के प्रति मेरा रुझान बहुत था सर कि करेंगे तो कुछ अपना ही करेंगे। और सर जैसे कोई भी माने कि अगर बिजनेस करते हैं सर तो उसमें आज के डेट में पूंजी सर बहुत चाहिए। जैसे अगर छोटा मोटा दुकान भी करते हैं सर तो कैसे लोग को होता है कि जो दिखता है वही बिकता है। अगर एक सैलून में भी जाते हैं जहाँ शीशा ज़्यादा लगा हुआ रहता है तो ज़्यादा कस्टमर जा, जाता है, चाहे जैसा भी काटे। लेकिन इसमें है सर कि थोड़ा सा मेहनत है, समय देना है, और वो भी मेहनत ज़्यादा नहीं है। लेकिन सर थोड़ा सा गाँव घर लोग हंसते हैं, लेकिन इसमें सर पूंजी स्टार्टिंग में सर ज़्यादा हमको नहीं लगे ज़्यादा है, क्योंकि आज आज भी सर जो भी पूंजी हम लगाए हैं अगर हम चाहें तो हम पूंजी मेरा पूरा आज के आज वापस आ जाएगा।
यानी कि यानी कि आपको लगा कि यही एकमात्र ऐसा बिजनेस है जिससे बहुत ही कम पूंजी में हम शुरू कर सकते हैं और ज़्यादा मुनाफा ले सकते हैं।
हाँ सर, हाँ सर। इसका सर रेट घटता नहीं ना, अगर हम थोड़ा देख रेख करते हैं, अगर बकरी मेरी माने कि डैमेज अगर नहीं होती है तो कभी मेरा वो वापस आ जाएगा। अगर हम कोई भी दुकान खोलते हैं, बिजनेस करते हैं, तो जो भी फर्नीचर भी लगाते हैं तो उसका रेट एक ही दिन बाद कम हो जाएगा,
कम भी हो सकता है, बढ़ भी सकता है, लेकिन इसका है कभी घटेगा नहीं, बढ़ना ही बढ़ना है।
बढ़ेगा ही बढ़ेगा ही सर।
तो आप यहाँ पर जो बकरी हमारे भाई देख रहे हैं तो ब्लैक बंगाल बकरी है, लेकिन ब्रीडर आपने गुजरी का रखा है, इसकी क्या वजह है?
जी सर, बुझ गए सर। इसकी वजह है सर कि मैंने कुछ गर्भवती बकरियां ही खरीदी थी सर, लेकिन हाँ कुछ खरीदे थे सर, तो उसका जो बच्चा है सर ना तो संतुष्ट लायक नहीं है।
यानी कि शुरुआत किए थे प्रेग्नेंट बकरी से।
मैंने वो यार कि बिजनेस पर्पस नहीं सर, घर में आप पाल सकते हैं एक आध दो शौकिया तो अलग चीज़ है, एकदम बच्चा माने कि सर उतना नहीं है। तो फिर जब मेहनत आदमी कर रहा है, पूंजी लगा रहा है, तो सर रिजल्ट तो बच्चा ही ना है सर, पूंजी तो बच्चे ही आएगा, बकरी तो बेचेंगे नहीं तुरंत।
हम्म, हम्म, बिल्कुल। तो आपको क्या लगता है कि बकरी पालन करने के बाद कितने दिन के बाद इनकम शुरू हो सकती है? क्योंकि छः महीने का अनुभव आपके पास आ गया है,
सर अगर गर्भवती बकरी खरीद रहे हैं सर तब तो सर नौ दस महीने से कुछ पैसा आने लगेगा, लेकिन सर हम हमको जहाँ तक लग रहा है सर कि अच्छा पैसा डेढ़ साल लगेगा सर।
यानी कि डेढ़ साल गुजारना पड़ेगा, उसके बाद ही आप इस बकरी पालन से कुछ पैसे की उम्मीद कर सकते हैं।
हाँ अच्छा पैसा सर।
तो एक बकरी से औसतन एक साल में कितनी कमाई हो सकती है?
सर एक बकरी से सर औसतन सर एक एक साल में हम ते, हम तेरह महीना लेके चलते हैं, क्योंकि दो बार बच्चा दे देगी ना। तो अगर सर अगर शुरू में ही बच्चा अगर दे देती है तो छः महीने में अगर दो बच्चा भी देगी सर, कितनों भी कम में बिकेगी सर, तो माने कि उसको हम आठ हज़ार मान सकते हैं दो बच्चे का, जो हमारे गांव में जो रेट रेट है सर।
जी,
और सर छः महीने बाद अगर माने कि फिर दो महीने बाद पाल खाएगी और फिर तो सर वो बच्चा दे देगी ना, तो एक बकरी सर हम दस हज़ार रुपये मान सकते हैं सर।
यानी कि काट छाट करके, यानी कि आठ दूनी सोलह हज़ार रुपया का जानवर होगा, उसमें से आठ हज़ार उसके खर्चे का, खिलाने का खर्च।
हाँ सर, काट छाट नहीं सर, हम हम नहीं बोल सकते हैं सर। बकरी के जो बच्चा देगी सर तो बच्चा तो दो महीना तो दूधे पी के रह जाएगी सर, और तीन चार महीने में सर कितना खा लेगी वो?
नहीं वो इसलिए मैं बोल रहा हूँ दीपक जी कि जो बकरी है वो भी तो खाना खाएगी, और जो दो महीने के बाद जो बच्चा होगा, चूँकि छः महीने से पहले तो आप बच्चे को बेचेंगे नहीं, तो चार महीने में तो वो भोजन तो करेगा ना।
हाँ सर। नहीं सर।
इसलिए बोले कि चार, आपने बोला कि दो बच्चा आठ हज़ार में, तो आठ दूनी सोलह हज़ार हो गया, तो सोलह हज़ार में आठ हज़ार छाँट देते हैं, खर्चा वर्चा सब मिला करके दवाई वगैरह जो भी होगा, फिर भी दस हज़ार शुद्ध मुनाफा एक देसी बकरी से हमारे किसान बंधु कमा सकते हैं
जी। हाँ हाँ। जी। हाँ सर, तेरह महीने में कमा सकते हैं।
तेरह महीने में।
जी।
तो आपके पास दस बकरी है तो अगला साल कम से कम तो एक लाख तीस हज़ार की उम्मीद कर सकते हैं
हाँ सर।
आराम से।
जी जी।
तो दस बकरी पर सीमित रहना है कि इसके बाद आगे भी आपको बढ़ना है?
नहीं सर, मेरा टारगेट है सर मदर गोट पचास।
अच्छा अच्छा
जी, कम से कम पचास सर। अभी तो सर मैंने कि अप्रैल मंथ ख़त्म हो रहा है, अगर आप नवंबर दिसंबर में आइएगा सर तो बीस हम कर देंगे सर।
अच्छा, चलिए इसी बात है, तो बीस कर देंगे तो कहीं ना कहीं से आप खरीदेंगे। अब खरीदने के ऊपर आते हैं, चूँकि जो आपने खरीदा है नवंबर से लेकर के मार्च तक दस बकरी की खरीदारी आपने की थी, वो कहाँ से की थी?
जी जी।
मेला से खरीदे थे, हाट से खरीदे थे, या तो फिर फार्मर के यहाँ से खरीदे थे?
नहीं सर, हम लोकल ही खरीदे हैं सर, फार्मर के यहाँ से खरीदे हैं सर। और शुरू में पूंजी कम होने की वजह से मेरी बकरियाँ आप देख सकते हैं, हाँ, हम भी, हमको भी लगता है कि दस बकरी में तीन चार बकरी ही ज़्यादा बेटर है।
अच्छा अच्छा, यानी कि जो भी खरीदारी करे तो थोड़ा सा सावधानी रखें उसमें।
जी सर।
कि आप भी उसमें नए थे तो उतनी जानकारी नहीं, लेकिन अब आपके पास जानकारी हो गई कि किस तरह की बकरी से फार्मिंग की शुरुआत करेंगे या किस तरह की बकरी अपने फार्म में लेकर आएंगे तो ज़्यादा बेनिफिट मिल सकता है।
हाँ सर, सावधान। हाँ सर ज़रूर है, क्योंकि शुरू में जो मेरी बकरियाँ जो ब, ब, बच्चा भी दी तो अधिकतर बकरियाँ दूध बहुत कम दी, वो बहुत दिक्कत होता है सर, क्योंकि मेरे ठंड में ठंड में जब बच्चा दी थी तो मेरे यानी कि छः बच्चे सर लॉस हो गए थे।
अच्छा अच्छा, तो अभी जो फार्म का आपका जो एरिया है, कितना एरिया है?
ये सर जो इतना जो बना हुआ है सर, ये बारह सौ स्क्वायर फीट में सर, और ये पूरा कैंपस है सर ना, जिसमें तो तालाब है, वो कोई और मछली पालन किए हुए हैं, ये पूरा है सर तीन बीघे का तालाब है, कैंपस है सर।
तो यानी कि बकरी को घूमने के लिए पर्याप्त जगह यहाँ पर मौजूद है।
हाँ सर, बहुत है जगह।
तो इतना सारा बहुत सारा नॉलेज आपने गेन किया है, उसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो ऐसे ही नहीं आ सकती है, तो कोई ना कोई पीछे आपके होंगे जिससे आप जानकारी लेते होंगे, तो वो कौन है?
जैसा मेरे जैसे मे, मेरा अख्तियारपुर के बगल में मंझौली गांव है, वहाँ के एक रणधीर जी हैं सर, वो भी माने कि बकरी फार्म किए हुए हैं, तो वो मेरे मित्र हैं सर, तो वही हमको बोले, और उनका एक महबलीपुर में है बाबा गोट फार्म सर, तो उनके उनके गुरु हुए, और यहाँ वो रणधीर जी, तो रणधीर जी ही हमको सर सब बताते हैं, और कुछ दिक्कत होती है तो सर तो बाबा बा, बाबा से बात करके सर सॉल्यूशन निकल जाता है सर।
अच्छा अच्छा अच्छा, शूट आउट करवा शूट आउट करवाते हैं।
जी सर जी।
तो बीमार अगर बकरी पड़ते हैं तो कैसे उसको हैंडल करते हैं आप?
सर बीमार पड़ती है तो सर तो तुरंत मैं दवाई देना पड़ता है सर। मैं जो भी रहता है तो दवा का उतना हमको नॉलेज है नहीं सर मैंने की, लेकिन हम वही रणधीर जी से पूछते हैं, चाहे बाबा से पूछते हैं, वो लोग जो बताते हैं उसी तरह से सर काम करते हैं, अपने मन से सर कुछ नहीं।
तो अभी तक कोई नुकसान नहीं हुआ है?
नहीं सर, जो ठंड में जो बच्चे जो हुए सो हुए, अभी और कोई नुकसान नहीं।
ठंडी के मौसम में जो जो आप आपने बताया कि प्रेग्नेंट बकरी से बकरी पालन की शुरुआत किए थे, तो उसके जो कुपोषित टाइप के बच्चे आए थे तो उसकी मृत्यु हुई है।
हाँ हाँ, उसकी मृत्यु हुई सर। और ठंड थोड़ा रख रखाव कम किए थे, तो पिछले बार बाबा से बात किए तो बोले कि मिट्टी में मिट्टी खाने से ही बकरियां मरती हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा, चलिए अच्छी बात है।
हम सर भुइयां में सुधार देते थे, मौनी तोप देते थे सर, तो वही सब कुछ कमी हुई है सर।
तो हमारे साथ बाबा भी आए हुए तो उनसे भी कुछ बात करते हैं।
हाँ ज़रूर सर।
और दोस्तों इन्होंने जो बताया कि प्रेग्नेंट बकरी से बकरी पालन की शुरुआत किए थे, तो जो गांव देहात से ये बकरी लेकर आए थे वो प्रेग्नेंट थी, तो इनको नहीं मालूम था कि किस तरह के ब्रीडर से वो मीटिंग की थी या किस तरह के ब्रीडर से वो गर्भित हुई है। तो ये देख लीजिए कितने महीने का ये ये पच्चीस दिन का बच्चा है, मुश्किल से सवा किलो का है।
ये सर पच्चीस दिन का बच्चा है सर।
तो इस तरह का अगर रिजल्ट आपको चाहिए तो जो काम इन्होंने किया है वही काम आप कीजिएगा तो इसी तरह का रिजल्ट मिलेगा। लेकिन बेहतर रिजल्ट चाहिए तो ब्रीडर का चुनाव आपको बेहतर करना होगा, तभी जाकर वह बढ़िया रिजल्ट आपको मिलने वाला है। तो चलिए विशेष जानकारी बाबा साहब लेने की कोशिश करते हैं। बाबा स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका।
आपका भी नीरज जी इस गांव में बहुत बहुत स्वागत है। इस लहलहाती धूप में जो आप किसानों के लिए जो कार्य कर रहे हैं बहुत ही सराहनीय है।
तो आपके देख रेख में बाबा ये फार्म चल रहा है दीपक जी का, चूँकि आपके देख रेख में नहीं आपके शिष्य के देख रेख में चल रहा है।
हाँ। <laughs>
चूँकि आपके शिष्य के देख रेख में चल रहा है, रणधीर जी आपके शिष्य हुए और उनके मित्र ये हुए, तो जो भी परेशानी इनको आती है तो रणधीर से बात करते हैं। रणधीर जी हो सकता है आपसे बात करते होंगे और फिर जो है उनको इनका शूट आउट होता है। तो इनका जो फार्म है छः महीना पहले शुरू हुआ था, दस ब्लैक बंगाल बकरी से इन्होंने शुरुआत किया था और एक ब्रीडर लेकर आया इन्होंने गुजरी नस्ल का, और अभी स्थिति ठीक ठाक है। इन्होंने भूसा भी स्टॉक कर लिया है। तो क्या कहेंगे इनके फार्मिंग के विषय में आप?
इस गर्मी के मौसम में हम यही कहेंगे कि सबसे पहले जो भी किसान बंधु इस वीडियो के मार्फत से आपको देख रहे हैं या हमें देख रहे हैं, तो इस गर्मी में सबसे पहला डिहाइड्रेशन से बचाइए बकरियों को।
कैसे बचाएंगे बाबा?
डिहाइड्रेशन से बचाने का मुख्य उद्देश्य है आपकी बकरी ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिए। जितना ज़्यादा पानी पिएगी उतना ही ज़्यादा आप भी सुखी होंगे और आपकी बकरी भी तनाव मुक्त रहेगी।
तो बकरी का बाबा स्वभाव होता है काफ़ी कम पानी पीती है, तो क्या तरीका है जिससे कि बकरी ज़्यादा से ज़्यादा पानी पी सके?
देखिए, जब बकरी, हालांकि ये ग्रेजिंग पे ले जाते हैं।
हाँ बिल्कुल, इन्होंने बताया कि अभी फ़िलहाल ग्रेजिंग पर करते हैं क्योंकि खर्च भी कम गिरता है और इसलिए ग्रेजिंग पर ले जाते हैं कि अगल बगल जो भी एरिया में खेती हो रही है वहाँ पर हार्वेस्टर से कटाई हुई है, तो हार्वेस्टर से जब कटाई हुई तो बहुत सारा अनाज की अनाज जो है ना ज़मीन पर गिर गिर जाया करता है। तो बकरी जाती है ग्रेजिंग पर तो घास नहीं देखती है, सबसे पहले अनाज चुनती है। और अभी भी देख लीजिए काफ़ी एकदम चिकनी चिकनी हो गई है सारी बकरी इनकी।
देखिए, ग्रेजिंग पे जब इनका टाइम जैसे चार बजे है जाने का, तो इनका पहला काम है कि तीन साढ़े तीन बजे सौ दो सौ दस बकरी है तो सौ डेढ़ सौ ग्राम गुड़ काफ़ी है, सौ डेढ़ सौ ग्राम गुड़।
जी
और सबसे सस्ता अनाज का जो आटा आटा टाइप का जिसको हम चुन्नी कहते हैं या भब्बी बोलते हैं या बेसन कह सकते हैं, मसूरी का बेसन, खेसारी का बेसन, जो भी सस्ता अनाज मिल जाए उसका अनाज सौ ग्राम लें और गुड़ में घोल करके पानी पचास लीटर चालीस लीटर, दस बकरी है तो बीस तीस लीटर ज़रूर। वो एक टाइम बना ले कि हमको चराई से पहले इसको एक घंटा पहले पानी दिखाना है। सबसे पहला फ़ायदा तो होगा कि बकरी पूरा पानी पी के टन हो जाएगी, फुल हो जाएगी। जब वो बकरी ग्रेजिंग पे जाएगी तो उसको धूप का असर या लू का असर उस पर नहीं होगा।
है कि गर्मी के मौसम में जैसे खास करके अभी पछुआ चल रहा है, ज़ोर से पछुआ चल रहा है, चूँकि बाइक से मैं आया हूँ पटना से तो हालत ख़राब हो गया है। तो उस समय होता क्या है कि कुछ लोग कहते हैं कि नहीं भाई पानी तो पिलाते फिर भी लू लगता है, तो ऐसा कोई उपाय या ऐसा कोई घरेलू उपाय जिससे लू ना लगे?
नहीं सर, सबसे पहली बात, जब पेट आपका भरा होगा तो लू नहीं लगेगा।
अच्छा।
ये आज का फार्मूला नहीं है, ये पूर्वजों का फार्मूला है। खाली पेट ठंडा लगता है और खाली पेट ही लू लगता है। तो हम जब चार बजे बकरियों को अच्छा खासा चार बजे लू रहता है, तो जब चार बजे हमको ग्रेजिंग पे ले जाना है तो तीन बजे हम पानी इनको पिला लें ताकि बकरी हमारी पेट फुल कर ले और वो ग्रेजिंग पे चार बजे जाएगी और चर के आएगी तो फिर आपको पानी पिलाने की ज़रूरत नहीं है। उल्टा काम होता है कि हम लोग ग्रेजिंग पे चार बजे खोल दिए, अनाज खा ली और गर्मी के लू से उधर से गर्म होकर के आई है और यहाँ आते ही पानी पीती है, तो वो पानी जो है सरद गर्म करता है, फिर नाक से पानी बहता है और अनाज और पानी जो है लेयर ऊपर नीचे जब होगा तो डाइजेशन में भी प्रॉब्लम करता है।
जी जी।
इसलिए पहले पानी पिला लें। जैसे आप ही हैं, किसी गर्मी के मौसम में आप कहीं से चल के आते हैं, अचानक हम आपको पानी देते हैं तो आपको सरद गर्म लगता है, लेकिन वही एक दो घंटा रुक करके अगर आप पानी पीते हैं या आप आए हैं चल करके कहीं से धूप में, हम आपको खाना खिलाएं तो आप खाना कम खाएंगे, पानी ज़्यादा पिएंगे। तो वही सिस्टम इनके साथ भी है, इनको पहले ले जाने से पहले पानी पिला ले ताकि ये बकरी जाए तो आप आराम से ग्रेजिंग करें और आने के बाद तसल्ली से बैठ जाए। उसके बाद आपको शाम को छः बजे आएगी, पानी देने की आवश्यकता नहीं है। तो आपकी बकरी जो है इस गर्मी में उसका ग्लूकोज लेवल शरीर में बना रहेगा और जो लू लहर का असर है उससे बचेगा, डिहाइड्रेशन से बचेगा, तनाव मुक्त रहेगी, स्ट्रेस फ्री रहेगी, बकरी स्वस्थ रहेगी तो आप भी स्वस्थ रहेंगे।
बकरी स्वस्थ रहे। आ, इस पर सर एक और है कि जैसे मान लीजिए कि आपने बताया और दीपक जी ने बताया कि अभी जाती है बकरी ग्रेजिंग करने के लिए और सिर्फ अनाज ही अनाज खेतों में बिखरे पड़े हैं उसको खाती है, तो ऐसा भी तो होता है ना बाबा कि कोई बकरी ज़्यादा अनाज खा ले तो पतला दस्त होना शुरू हो जाए, तो ऐसी स्थिति में हमारे किसान भाई क्या करेंगे?
कि जिस दिन गुड़ दे रहे हैं किसी दिन अनाज मत दीजिए, गुड़ के साथ उसको बेसन मत दीजिए, उसमें गुड़ के साथ थोड़ा मीठा सोडा मिला दीजिए।
अच्छा अच्छा।
किसी दिन सेंधा नमक रख दीजिए,
तो पीएच लेवल मेंटेन रहेगा,
मेंटेन रहेगा। ये तो घरेलू नुस्खा है। और ये जब तक यही छोटा छोटा गलती जो है किसान से होता है और नुकसान के किनारे पे चले जाते हैं और फिर अनुभव नहीं होता है तो कहते हैं कि बकरी पालन का व्यवसाय गलत है।
और उसके लिए नुकसान के मुंह में चले जाते। छः महीने पहले इन्होंने बकरी पालन की शुरुआत की थी, जैसा कि इन्होंने बताया। अभी किस स्थिति में इनकी फार्मिंग चल रही है?
अभी तो ये गर्भ जोन में ही है, छः महीना ही हुआ है, नौ महीना होने के बाद पता लगेगा जब ये धरती पे आएंगे। तो अभी तक तो सब कुछ ठीक है। अभी तो इनके पास रिजल्ट भी इस ब्रीडर से नहीं आया है, जो भी है पीछे का रिजल्ट आ रहा है।
और पहला जो रिजल्ट आया है, जो पहले ही वो प्रेग्नेंट बकरी से शुरुआत की थी, तो, तो सब लेना लेनी सब आया है सब।
देखिए, अब तो अंदर कोई झांक के देखने वाली चीज़ नहीं है, जितना इनको अनुभव था उतना हर कोई चाहता है कि दो पैसा सस्ता में हमको सब कुछ मिल जाए।
तो बकरी तो सस्ती लेकर आए हैं,
हाँ, तो कहावत तो है कि सस्ता तो कभी कभी एक कहावत सुने होंगे, सस्ता रोए बार बार, महंगा रोए एक बार।
महंगा भी हो जाता है।
अगर यही बकरी किसी फार्म से लिए होते तो दो पैसा टाइट लगता है इनका, लेकिन जो बच्चा आता वो क्रॉसब्रीड का आता, बुलंद आता, अच्छा आता। तो सस्ता तो मिला, लेकिन सस्ता के साथ ये भी तो सस्ता ही है। तो धीरे धीरे सुधार हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद बाबा, बहुत अच्छी जानकारी मिली आपके द्वारा।
धन्यवाद नीरज जी, आपको जानकारी को दूर तक पहुंचाने के लिए।